नमस्कार दोस्तों, इस आ, क्लास में हम बात करेंगे Notepad Program की। Vb.Net हम पढ़ रहे हैं, उसके अंतर्गत हमने बहुत सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट यहाँ पे जान लिए हैं। जैसे कि मेनू स्ट्रिप क्या होता है, मेनू बार बनाते समय हमने देख लिया, रिच टेक्स्ट बॉक्स का उपयोग हमने देख लिए, साथ ही साथ हमने डायलॉग बॉक्स भी देख लिए। जैसे मान लीजिए आप ओपन पर क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से डायलॉग बॉक्स आता है, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पर कुछ टाइप कर दीजिए, जैसे मान लीजिए मैंने टाइप कर दिया एस एस डब्ल्यू एजुकेशन। अब मैं अगर इसको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करने के बाद में देखिए यहाँ पे फॉन्ट डायलॉग बॉक्स मैंने बताया था, पर फॉन्ट डायलॉग बॉक्स यहाँ पे काम भी करेगा। जैसे 48 करो, देखिए बड़ा भी हो रहा है। उसके बाद अगर आप फॉन्ट कलर करना चाहें तो भी कर रहा है, देखिए फॉन्ट कलर हो गया। अगर आप बैकग्राउंड कलर चाहते हो तो बैकग्राउंड कलर भी यहाँ पे होगा। ये देखिए ये सारे काम यहाँ पे हो रहा है। इसके अलावा आप देखिए यहाँ व्यू करोगे, डेट इनपुट करोगे, डेट भी इनपुट हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें हमको यहाँ पर देखने को मिलती है। इसी के बाद जो है एडिट में जाओगे, अंडू रीडू कट कॉपी, सारी चीज़ें यहाँ पे होगी। हेल्प में आप अपने अनुसार शॉर्टकट का एक फॉर्म बना सकते हो और शॉर्टकट यहाँ पे शो करा सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखने वाले हैं Notepad Program के अंतर्गत। तो चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको एक नया प्रोजेक्ट यानी कि नया फॉर्म ऐड करना पड़ेगा। कहाँ से? विंडोज़ यानी कि जो आपका प्रोजेक्ट वाला है, प्रोजेक्ट में जाके विंडोज़ फॉर्म आपको ऐड करना पड़ेगा। जैसे आपने यहाँ पे करे और इसका नाम आपको दे देना है इस प्रकार से Notepad Program, ठीक है। Notepad Program आपने नाम दे दिए और आपको करना है ऐड। जैसे आपने ऐड पर क्लिक करिए, एक इस प्रकार से आपका नोटपैड जो है आप जितना बड़ा चाहे उतना बड़ा यहाँ पे बना सकते हैं। मान लीजिए मैं इतना ही बड़ा चाहता हूँ। उसके बाद आप जो है सिंपल क्या करो, एक मेनू बार ले आओ। मेनू बार कहाँ से लाते हैं ये भी पता आपको। तो मेनू बार लाने के लिए आपको जाना मेनू एंड टूल बार में। देखिए टूल बॉक्स में इसको लाकर आपको ड्रॉ करना है और इसमें आपको मेनू डिज़ाइन करना। मेनू डिज़ाइन करने से पहले आपको फॉर्म जो उसके फॉन्ट है उसको थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए। नाइन पी टी है, इसको आप कर लीजिए फोर्टीन। और आपको यहाँ पे लिखना है, जैसे आप लिख दो फाइल, फाइल के बाद आप लिख दो क्या, एडिट, एडिट के बाद आप लिख दो व्यू की ज़रूरत नहीं है वैसे हमको, हम लिख देते हैं सीधे फॉर्मेट, और फॉर्मेट के बाद हम लिख देते हैं हेल्प, ठीक है। उसके बाद आपको एग्जिट करना नहीं करना वो आप यहाँ से कर लो। जैसे फाइल है, फाइल के नीचे आपको क्या करना पड़ता है, न्यू, न्यू के नीचे रहता है ओपन, ओपन के बाद रहता है आपका क्या, क्लोज रहेगा, या फिर आप डायरेक्ट सेव कर लो। सेव के बाद रहेगा क्लोज, ठीक है। और क्लोज के बाद रहेगा आपका प्रिंट, प्रिंट के बाद रहेगा यहाँ पे आपका एग्जिट, ठीक है। इतनी चीज़ें हम ले लेते हैं यहाँ पे। उसके बाद एडिट में आपका रहेगा अंडू, अंडू के बाद रहेगा रीडू, उसके बाद कर देते हैं कट, और उसके बाद कर देते हैं कॉपी, कॉपी के बाद कर देते हैं पेस्ट, और फिर एक और ऑप्शन रहता है आपका सेलेक्ट ऑल।
फॉर्मेट में आप कर दो फॉन्ट की फॉर्मेटिंग, ठीक है। उसके बाद कलर, और तीसरा कर देते हैं बैक कलर। इस प्रकार से आपका जो है, और हेल्प में आप जो है हेल्प में कोई अन्य फॉर्म जोड़कर आप हेल्प के लिए यहाँ पे लिंक शो करा सकते हो। जैसे आपने क्लिक करे तो यहाँ पे इसके अंदर जैसे हम क्लिक करेंगे तो कोई अदर फॉर्म डिस्प्ले हो जाना चाहिए, उसके लिए आप एक अलग से फॉर्म बना लेना, कोई दिक्कत नहीं। चलिए यहाँ पे हमको इनपुट लेना है, यानी कि एक टेक्स्ट बॉक्स टाइप की स्थिति लेना है, तो हमको यहाँ पे टूल बॉक्स में जाकर रिच टेक्स्ट बॉक्स लेना है। रिच टेक्स्ट बॉक्स क्यों लेना है, क्योंकि हमने देखे थे टेक्स्ट बॉक्स जो है सिंगल लाइन मल्टीपल लाइन में ये काम करता है, पर रिच टेक्स्ट बॉक्स जो है बड़े एरिया में जो टेक्स्ट है उसको इनपुट लेने का काम करता है। तो हम जाएंगे सीधे आर वाली सीरीज़ में रिच टेक्स्ट बॉक्स, और रिच टेक्स्ट बॉक्स यहाँ से हम जो है कॉर्नर से और यहाँ तक हम इसको डिज़ाइन कर देंगे। कहाँ तक, ये किनारे तक। इसके फॉन्ट साइज़ अगर बड़े करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। कैसे, नॉर्मली अगर इसके फॉन्ट की बात करें तो फॉन्ट साइज़ अभी कैसे होंगे, ये देखिए फॉन्ट साइज़ अभी एट है तो आप इसके कर दो बारह, ठीक है। अब हमको देखिए फाइल मेनू में न्यू पर क्लिक करें तो क्या होना चाहिए, एक मैसेज बॉक्स डिस्प्ले होना चाहिए जो बताए कि नॉर्मल अगर बात करें हम notepad की, ये देखिए हम एक Notepad Program ओपन कर लेते हैं। हम Notepad Program ओपन करें और कुछ टाइप कर दिए तो हमको न्यू करने पे एक देखिए एक डायलॉग बॉक्स आ रहा है। तो हमारे पास में भी इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स आया। ये कैसे आता है, ये मैसेज बॉक्स से आता है। और यदि हम यस पर क्लिक करें तो हमारे सामने क्या आना चाहिए, एक सेव का डायलॉग बॉक्स आना चाहिए। तो हमारे लिए ज़रूरत है सेव के डायलॉग बॉक्स की, दूसरी चीज़ ज़रूरत है एक मैसेज बॉक्स की। तो सबसे पहले आप क्या करो, टूल बॉक्स में जाओ और टूल बॉक्स में जाने के बाद आपको देखिए यहाँ पे डायलॉग बॉक्स वाली सीरीज़ में आपको देखने को मिलता होगा क्या, एक डायलॉग बॉक्स जो कि सेव का है। सेव को ले आओ और सेव के डायलॉग बॉक्स देखिए आपको कंपोनेंट ट्रे में आता है। कंपोनेंट ट्रे में आया और नाम क्या है, सेव फाइल डायलॉग वन। तो हम जैसे न्यू पर क्लिक करें तो रिच टेक्स्ट बॉक्स खाली नहीं रहना चाहिए, कुछ ना कुछ एंटर होना चाहिए, तभी जो है मैसेज बॉक्स आए। खाली रहेगा तो क्यों आएगा, सेव क्यों करोगे आप खाली फाइल को, बिल्कुल नहीं करोगे। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, इफ़ लगाना है। इफ़ और रिच टेक्स्ट बॉक्स का नाम क्या है, rich text box one dot text, और इफ़ के बाद यहाँ पे नॉट भी लगाना। क्यों, क्योंकि आपको यदि नहीं है, इफ़ मतलब यदि और नहीं, नॉट मतलब नहीं है, क्या text box rich text box खाली यानी कि ब्लैंक अगर नहीं है तो क्या होना चाहिए, इसके अंदर फिर से एक और इफ़ लगाओ तो एक मैसेज बॉक्स आएगा। क्या आएगा, एक मैसेज बॉक्स आएगा। और मैसेज बॉक्स में हमने क्या एंटर कर दिए, पहले तो आता है इसका हेडिंग, ठीक है, मतलब मतलब जो आपका सामने आएगा वो आएगा सेव फर्स्ट। सेव फर्स्ट कर दिए और इसका नाम दे दिए हमने जो मैसेज बॉक्स है उसका नाम दे दिए सेव एस, ठीक है। उसके बाद हमको यहाँ पे एक मैसेज बॉक्स है, उसमें बटन भी आना चाहिए। बटन ले लो, यहाँ देखिए आप नीचे देखोगे तो बटन आपको देखने को मिलेगी यस और नो। क्या देखने को मिलेगी? यस और नो। जब आप यस और नो बटन लोगे तो आपको आइकॉन भी आएगा, ठीक है। आप कॉमा लगाओ और यहाँ पे ले लो मैसेज बॉक्स, यहाँ पे क्या ले लो, मैसेज बॉक्स में आइकॉन भी आएंगे। और आइकॉन कैसा ले लो आप, क्वेश्चन मार्क वाला। क्यों? क्योंकि आप पूछ रहे हो ना, जब आपके सामने कोई डायलॉग बॉक्स आ रहा है यस और नो पूछने का तो क्वेश्चन मार्क आना चाहिए। तो यहाँ पे हमने ले लिए देखिए मैसेज बॉक्स आइकॉन क्वेश्चन। उसके बाद हमने इक्वल लगाए और इक्वल लगा के हमने दे दिए Windows forms dot dialog result. क्या होना चाहिए? Dialog result, dialog result dot yes. देखिए एक मैसेज बॉक्स आएगा, ये हेडिंग वगैरह ये समझ गए आप। मैसेज बॉक्स की बटन आ गई यस नो, मैसेज बॉक्स का आइकॉन आ गया क्वेश्चन। उसके बराबर में क्या है, विंडोज़ फॉर्म। जब हम क्लिक करें तो क्लिक क्या होगा, यस। यस अगर क्लिक होता है तो क्या होना चाहिए, यस अगर क्लिक होता है तो ये एक डायलॉग बॉक्स आना चाहिए जिसे हम बोलते हैं सेव फाइल डायलॉग बॉक्स, और ये शो डायलॉग इसकी मेथड होती है। और अपने आप को जैसे हमने सेव करे तो मी डॉट क्लोज, ठीक है। इस प्रकार से आपका जो है क्या होना चाहिए, एप्लीकेशन सेव होने के बाद बंद हो जाए, तो इतना होना चाहिए। पर एक एल्स वाली कंडीशन भी होती है जिसमें आपको सेव नहीं करना तो सीधे आप मी डॉट क्लोज कर दो। क्या कर दो, मी डॉट क्लोज कर दो। तो चलिए अभी इतना काम करा के देखते हैं। इतना काम कराने के लिए आपको माय प्रोजेक्ट में जाना पड़ेगा, Notepad Program को इस प्रकार से सेलेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद जो है आपको इसको रन करना पड़ेगा। जैसे हमने रन करे तो Notepad Program रन हो गया। अगर हमने न्यू पर क्लिक करें तो कुछ नहीं हो रहा, पर हम यहाँ पे कुछ टाइप कर देते हैं और न्यू पर क्लिक करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे आपको जो है एक डायलॉग बॉक्स मिल रहा है, मैसेज बॉक्स, जिसमें लिखा आ रहा सेव एस और लिखा आ रहा क्वेश्चन मार्क हमने दिए थे, ओके के ओके मतलब यस नो हमने दिए थे और सेव फर्स्ट भी दिए थे। जैसे ही हमने यस पर क्लिक करें तो डायलॉग बॉक्स भी आ रहा है। तो हम यहाँ पे कराना चाहते हैं नाम देकर सेव, तो सेव कराने के लिए भी हम क्या करेंगे, कुछ हम जो है कोडिंग करना चाहेंगे, ठीक है, जो कि सेव डायलॉग बॉक्स में होगी। यहाँ हम नाम दे देंगे और सेव कर देंगे। जैसे हम सेव करेंगे, यहाँ नाम दे दो, अभी तो सेव नहीं होगा। जैसे ही सेव हुआ तो ये डायलॉग बॉक्स या Notepad Program हमारा बंद हो चुका है। फिर से रन करो। यदि हम न्यू पे जाते हैं और सेव करे थे हमने डायलॉग बॉक्स आए, यदि नो करें, नो का मतलब होता है डायलॉग बॉक्स ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा और पूरा प्रोग्राम भी बंद हो जाएगा। तो न्यू की कोडिंग तो हो गई, ठीक है। अब जो सेव है, सेव पर भी क्लिक करें तो डायलॉग बॉक्स सेव का ही आना चाहिए, तो डबल क्लिक करो सेव पे और यहाँ लिख दो save file dialog one dot show dialog, ठीक है। ये हमारा काम हो गया। उसके बाद आपको सभी में कोडिंग करना है, तो ओपन में ओपन फाइल डायलॉग ले आओ, पर ओपन फाइल नहीं है तो ओपन फाइल डायलॉग कहाँ से लाओगे, टूल बॉक्स में जाके आप सभी डायलॉग बॉक्स ले आओ। जैसे नीचे जाकर देखोगे कलर, फॉन्ट, ओपन, सेव, तो देखिए ओपन ले आओ, उसके बाद आप देखोगे फॉन्ट भी लेके आ जाओ, ठीक, क्योंकि अपने फॉन्ट में फॉर्मेटिंग करना, कलर भी ले आओ। उसके बाद आप देखोगे प्रिंट भी है, तो आपको टूल बॉक्स में जाना है और यहाँ प्रिंटिंग वाले सेक्शन में जाकर प्रिंट भी ले आना है। चलिए सभी डायलॉग बॉक्स आ गए, तो ओपन में जाकर आप क्या कर दो, सीधे open file dialog one dot show dialog, क्योंकि ओपन में क्लिक करें तो ओपन डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले हो जाना चाहिए। फिर उसके बाद सेव में तो आ गया, क्लोज में क्लोज में सिर्फ notepad जो है आपका आ, एक प्रकार से क्या होना चाहिए, जो सामने दिख रहा क्या आ, जो रिच टेक्स्ट बॉक्स, उसको बस गायब करना हमको। तो रिच टेक्स्ट बॉक्स को आप क्या कर दो, rich text box dot visible equal false, ठीक है। इस प्रकार से आप जो है इसकी प्रॉपर्टी को फॉल्स कर दो, ठीक, मतलब दिखना बंद हो जाए। और जब हम न्यू पर क्लिक करें तो न्यू पर क्लिक करने के बाद जो है क्या हो जाना चाहिए, rich text box visible equal true. चलिए इसको करके देखते हैं पहले हम। जैसे हमने रन करे तो रन करे तो देखिए यहाँ पे क्लोज और न्यू पर क्लिक करें तो ये आ जाना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ हमको देखने को मिलती है। तो ये हमारा काम कर लिया। उसी के बाद आप देखो जब हम फिर से रन करते हैं तो रन करने के बाद आप देखो ओपन ओपन डायलॉग बॉक्स आ गया जो हमने सेट किए थे। उसके बाद देखिए सेव सेव डायलॉग बॉक्स आ गया। नेक्स्ट जो है क्लोज भी हो गया। प्रिंट में प्रिंट आना चाहिए और एग्जिट में क्लोज होना चाहिए। चलिए इसकी कोडिंग भी कर लेते हैं। प्रिंट में आएगा print dialog one dot show dialog, इस प्रकार से ये आ गया। उसके बाद आपको एग्जिट, एग्जिट में सीधे एंड हो जाना चाहिए, तो सिर्फ एंड भी लिख दोगे तो भी काम चल जाएगा। चलिए ये तो हो गई हमारी फाइल मेनू की कोडिंग। अब हम करते हैं एडिट मेनू की कोडिंग। तो एडिट मेनू में अंडू, रीडू, कट, कॉपी सारी चीज़ें आपकी सेम होगी। तो रिच टेक्स्ट बॉक्स आपको याद रखना है डॉट अंडू, क्या करना है अंडू। अब आप हर जगह अंडू देखिए, अंडू की जगह आप लिख दो रीडू, क्योंकि आपको रीडू में कोडिंग करना है तो आप लिख दो क्या रीडू। उसके बाद आपको कट में कोडिंग करना है तो आप लिख दो उसमें कट। कुछ नहीं करना, सिर्फ नाम लिखना है और किस टेक्स्ट बॉक्स में करना है उसका नाम लिखना है। जैसे हमको रिच टेक्स्ट बॉक्स में करना है तो उसका हमने नाम लिख दिया रिच टेक्स्ट बॉक्स वन। उसके बाद हमको पेस्ट, पेस्ट में हम कर देते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। उसके बाद क्या है सेलेक्ट ऑल, और सेलेक्ट ऑल आप यहाँ देख सकते हैं आपका जो है इस प्रकार से ये सेलेक्ट ऑल है, ठीक है। ये हमारी सारी कोडिंग हो गई। अब हम बात करते हैं फॉर्मेट की। फॉर्मेट में फॉन्ट का मतलब फॉन्ट डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होना चाहिए, कलर में कलर डायलॉग बॉक्स और बैकग्राउंड कलर में भी कलर डायलॉग बॉक्स। तो हम यहाँ कर देते सीधे फॉन्ट डायलॉग बॉक्स, ठीक है। हम यहाँ कर देते हैं font dialog one dot show dialog, ठीक है। अब शो होने वक्त से काम नहीं चलेगा, ये काम भी करना चाहिए। तो उसके लिए हम यहाँ कोडिंग कर देते हैं फॉन्ट, मतलब एक प्रकार से रिच टेक्स्ट बॉक्स में होना चाहिए सारी जो फॉर्मेटिंग है। तो रिच टेक्स्ट बॉक्स, अब फॉन्ट है तो इस प्रकार से आप सिलेक्शन फॉन्ट, मतलब जो भी आपने फॉन्ट सेलेक्ट करे हो उसके फॉन्ट सेट होना चाहिए, ना कि दूसरे के। तो सिलेक्शन फॉन्ट इक्वल जो फॉन्ट डायलॉग बॉक्स है, font dialog one dot font, इस प्रकार से। ध्यान से देखिए, पहला तो डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होगा, फिर उसके बाद जो है रिच टेक्स्ट बॉक्स वन का जो सिलेक्शन फॉन्ट है उसके बराबर में क्या हो जाए, जो सिलेक्ट हमने करे हैं। ठीक है, अभी काम करके भी देखेंगे। उसके बाद हम कलर भी कर लेते हैं। तो पहले तो आप कलर डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले करा दो। तो हमारा जो कलर डायलॉग बॉक्स उसका नाम क्या है, colour dialog one dot show dialog. अब डिस्प्ले तो हो जाएगा पर काम भी करना चाहिए, तो काम किस में करना चाहिए, रिच टेक्स्ट बॉक्स में। Rich text box dot selection font था, उसी प्रकार सिलेक्शन कलर होगा और इक्वल में कर दो colour dialog one, colour dialog one dot colour. इस प्रकार से आपको ये करना है। इसी प्रकार आपको बैकग्राउंड कलर में भी करना है। बैकग्राउंड कलर में भी वही स्थिति, कलर डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले हो जाना चाहिए। और यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, आपको करना है बैक कलर। ये देखिए बैक कलर, मतलब आपको यहाँ लिखना है रिच टेक्स्ट बॉक्स का जो बैक कलर है वो क्या हो जाए, जो हमने कलर डायलॉग बॉक्स में सेलेक्ट करे हैं। बस इतना काम आपको करना है। और हेल्प में आप जो है, हेल्प में कोई विंडो डिस्प्ले करा दो, हेल्प बॉक्स। चलिए मैं हेल्प में, में भी आपको एक प्रोजेक्ट लेकर दिखाता हूँ। एट विंडोज़ फॉर्म में जाएंगे और यहाँ आप देखोगे, हाँ, कहाँ गया हमारा विंडोज़ फॉर्म। यहाँ आप देखोगे, देखिए बहुत सारी चीज़ें आपको नज़र आ रही है। ये देखिए यूज़र कंट्रोल है, अबाउट है। तो अबाउट में आप देख सकते हैं हेल्प। देखिए यहाँ पे अबाउट करोगे और आप कर दोगे ऐड, और अबाउट में आप देखिए यहाँ पे आपको देखिए प्रोडक्ट नेम, वर्जन, बहुत सारी चीज़ें आपको दिख रही। तो इस प्रोजेक्ट का नाम जो है अबाउट है। और हम चलते कहाँ पे, notepad में। हेल्प में जाकर हम जो है यहाँ पे इसका नाम कर दो अबाउट, क्या कर दो अबाउट। और अबाउट में हम डबल क्लिक करके क्या कर देते हैं, जो अबाउट है उसको डिस्प्ले करा देते हैं, अबाउट वन डॉट शो, इस प्रकार से। और जब हम इसको रन कराएंगे तो आप देखोगे हम लिख देते हैं एस एस डब्ल्यू एजुकेशन, ठीक है। इस प्रकार से हम जो है कंप्यूटर ट्यूटोरियल्स हम सेलेक्ट करते हैं या कंप्लीट सेलेक्ट करते हैं। कंप्लीट सेलेक्ट करने के लिए क्या करोगे, सेलेक्ट ऑल, और सेलेक्ट ऑल में जाकर आप जो है फॉन्ट बढ़ाना चाहोगे तो बोल्ड कर दो। इस प्रकार से आप 28 जो भी करना चाहे, देखिए फॉन्ट बड़े हो गए हमारे। बैक कलर करना चाहो, मतलब पहले फॉन्ट कलर कर लेते, देखिए रेड हो चुके हैं। अब बैक कलर करना चाहे तो बैक कलर भी हो जाएगा आपका, देखिए। उसके बाद आप चाहते हो कि देखिए कट, मतलब यहाँ से इसको क्या करें, कट करें, तो देखिए कट हो गया। एंटर करो और ये ले जाकर आप पेस्ट कर दो, तो आपका पेस्ट भी काम कर रहा है। आप चाहते हैं इसको कॉपी करें तो आप कर लो कॉपी, और कॉपी करके आप यहाँ ऊपर लाकर पेस्ट कर लो। आप चाहते हैं अंडू करें तो देखिए अंडू भी हो रहा है। आप रीडू करना चाहें रीडू भी हो रहा है। सेलेक्ट ऑल करना चाहे वो भी हो रहा है। इसका मतलब एडिट की सारी जो कमांड हमारी काम करने लगी, फॉन्ट की सारी कमांड हमारी काम करने लगी। हेल्प में जाओगे तो अबाउट वाला सेक्शन हमारा शो हो गया, आप डिटेल फिल कर लेना जो भी चीज़ें हैं। उसके बाद आप देखोगे न्यू न्यू हमारा काम कर रहा है, ठीक है। यस करोगे, इसको सेव करोगे, ये बंद हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम चाहते हैं ओपन करना तो ओपन भी हमारा काम करना चाहिए, तो देखिए ओपन आ गया। सेव में जाएं तो सेव में भी हमारा काम हो रहा। उसके बाद यदि चले हम क्लोज में तो वो भी हो जा रहा था। प्रिंट, प्रिंट के लिए देखिए प्रिंट डायलॉग बॉक्स आ गया। हमको फाइल मतलब जो है फाइल सिस्टम को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। फाइल सिस्टम पढ़ेंगे, उसके बाद हम जो है प्रिंट और क्रिस्टल रिपोर्ट पढ़ना पड़ेगा। तो प्रिंट हम समझ लेंगे, ओपन और सेव के लिए हम जो है फाइल सिस्टम पढ़ेंगे। तो जब ये सारी चीज़ें हमारी क्लियर हो जाएगी तो बेसिक कोडिंग भी फिर भी मैं बता देता हूँ आपको सेव करना कि हम सेव कैसे करते हैं। तो सेव करने के लिए बेसिक कोडिंग मैं लेकर आ जाता हूँ। देखिए यहाँ पर आपको ये मैं समझाऊँगा अभी। यहाँ हम चलेंगे सेव में। सेव की कोडिंग करने के लिए सेव डायलॉग बॉक्स में जाकर डबल क्लिक करेंगे और ये कोडिंग कर देंगे। तो देखिए सेव के लिए डिम हमने एक वेरिएबल ली है सेव फाइल नाम से, किस टाइप का है, स्ट्रीम राइटर, क्योंकि सेव करना होता है तो राइट करना होता है। और ये किससे राइट करेगा, सेव फाइल डायलॉग वन और फाइल नेम इसके साथ में, ठीक है। सेव फाइल जो है राइट कर देगा किससे, रिच टेक्स्ट बॉक्स का जो डाटा है पूरा, और उसके बाद सेव फाइल जो है क्लोज हो जाएगी। साथ ही हमको ओपन भी करना है तो ओपन के लिए अलग कोडिंग है। ओपन के लिए ओपन फाइल डायलॉग बॉक्स दिख रहा है आपको, ये देखिए इस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसी के जैसे देखिए ओपन फाइल, और यहाँ देखिए स्ट्रीम रीडर है, स्ट्रीम राइटर था सेव कराने के लिए, रीडर था रीड कराने के लिए। और उसी के जैसे देखिए ओपन फाइल डायलॉग बॉक्स चलाएगा, रिच टेक्स्ट बॉक्स में लेकर आएगा, देखिए रीड टू एंड तक, और ये क्लोज कर देगा। चलिए अब रन करते हैं। हम यहाँ पे से कुछ मैटर लिख देते हैं, जैसे हम लिख देते हैं एस डब्ल्यू एजुकेशन, हमने लिख दिए ये कंप्यूटर, इस प्रकार से ट्यूटोरियल्स, और जो भी हम जो है यहाँ पे ये प्रोग्रामिंग ट्यूटोरियल्स, इसको हम सीधे जाकर फाइल मेनू में जाकर सेव करते हैं। सेव करें तो हम यहाँ नाम दे देते हैं, क्या हम दे देते हैं बेसिक के नाम से, और सीधे सेव कर देते हैं। अभी एक्सटेंशन इसलिए ना आ रहा क्योंकि हमने कुछ भी सेट नहीं किए, ये हमने सेव कर दिए, और सेव करके हम इसको कर देते हैं क्लोज़, ठीक है, क्लोज़ कर देते हैं और फिर हम जो है न्यू करते हैं, ठीक है। ये देखिए न्यू हमने कर दिए। चलिए इसको भी हम कुछ भी नाम दे देते हैं, ये बंद हो गया। स्टार्ट, और हम फाइल मेनू में जाकर ओपन, ओपन करके देखिए बेसिक, बेसिक को जाकर ओपन करते हैं तो हमारी फाइल ओपन हो चुकी है। ये बेसिक काम हो गया किसका, notepad का। तो notepad में अभी तक मैंने जितनी चीज़ें बताया पूरी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। बड़ी स्क्रीन में भी आप प्रदर्शित करा सकते हैं इसको, ठीक है। आप राइट क्लिक करोगे यहाँ पे तो आपको कॉन्टेक्स्ट मेनू बनाने का आएगा, वो भी आप बना सकते हैं। मैंने सारी चीज़ें आपको बता दिया कॉन्टेक्स्ट मेनू, ठीक है। तो मेनू बार हम समझ गए, पहले उपयोग किए थे, डायलॉग बॉक्स भी हम समझ गए, मैसेज बॉक्स एडवांस वाला भी देख लिए, नॉट जो इनपुट बॉक्स इसके पहले हमने देख लिए एडवांस, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई। अब सीधे हमको फाइल सिस्टम पढ़ना है, A D O dot net पढ़ना है, और कंप्लीट प्रोजेक्ट पे हमको काम करना है Vb.Net के अंतर्गत। उसके बाद हम जो है ASP.NET भी यहाँ पर कंप्लीट करना देखेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, आपको Notepad Program समझ में आया नहीं आया, आप कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें और यदि समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके इसे शेयर भी कर दें।